Khel current affairs 2023, जिसे कि हम sports current affairs 2023 भी बोलते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, exam में आपको इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। ये आपके Ravi Sir का वादा है, क्योंकि आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट अपनी इस वीडियो में रखा है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महिला प्रीमियर लीग 2023, जिसे कि हम शॉर्ट में WPL 2023 भी बोल सकते हैं, का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर है option A Mumbai Indians. Mumbai Indians की टीम ने फ्रेंड्स महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझते हैं। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को सात विकेट से हराकर पहला महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीत लिया है और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है फ्रेंड्स? WPL 2023 का भारत के मुंबई में हुआ है। पहला संस्करण खेला गया है। और आपको बताना चाहता हूँ, ऑरेंज कैप जो विजेता रही हैं इसमें रही हैं वो है मेग लैनिंग, ठीक है, जो कि दिल्ली कैपिटल्स की हैं। वहीं अगर हम बात करें पर्पल कैप विजेता तो वो रही हैं हैली मैथ्यूज, ठीक है, मुंबई इंडियंस की हैं, और शुभंकर था शक्ति, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो ऑरेंज कैप की बात हुई है ना, पूरे टूर्नामेंट में जो भी खिलाड़ी सर्वाधिक रन बनाता है उसे ऑरेंज कैप दिया जाता है और जो सर्वाधिक विकेट लेता है उसे पर्पल कैप दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, IBA महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली भारत में फ्रेंड्स IBA महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन हुआ है। तेरहवां संस्करण है और जो इससे पहले वाला संस्करण था फ्रेंड्स वो तुर्की के इस्तानबुल में हुआ था। बात यहाँ पे IBA की हुई है, international boxing association full form होता है। 1946 में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? ल्यूसाने में IBA का। अध्यक्ष है उमर नगरोविच क्रेमलेव। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। लगातार तीसरी बार ICC महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया की टीम ने ICC महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब जीत लिया। फ्रेंड्स ये लगातार तीसरी बार जीत थी ऑस्ट्रेलिया महिला टीम की। ICC महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 के फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को हराकर छठी बार यह खिताब जीता है। मतलब रनर अप टीम कौन सी है? दक्षिण अफ्रीका है, यानी कि उप विजेता टीम। और कहाँ पर खेला गया? दक्षिण अफ्रीका में खेला गया। संस्करण आठवां था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक खेल 2024 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? सही आंसर है option B Paris, France. France का जो पेरिस शहर है फ्रेंड्स, ये ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक खेल जो कि 2024 में होने हैं, इसकी मेजबानी करेगा और तैंतीसवां संस्करण ये खेला जाएगा। इसी के साथ फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि जो अगला संस्करण होगा चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो कि 2028 में खेला जाएगा लॉस एंजलिस यूएसए में। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 में खेला जाएगा ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में।
फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, अर्जेंटीना ने फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2022 का खिताब जीत लिया है। अर्जेंटीना ने पेनल्टी शूटआउट में फ्रांस को 4-2 से हराकर 36 साल बाद अपना तीसरा फीफा विश्व कप जीता है। बाईसवां संस्करण खेला गया है, ये आपको याद रखना है। शुभंकर था लाइव, जो कि अरबी भाषा का शब्द है। फिर जितनी भी मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सब अपने आप में क्वेश्चन है और एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान जिसका नाम है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, शरत कमल अचंता ने जीता है। ये है इनकी फोटो। और फ्रेंड्स ये जो है टेबल टेनिस खेल से संबंध रखते हैं। आप सभी के लिए फ्रेंड्स एक गुड न्यूज़ है कि हमारी जो ई बुक की वेबसाइट है वो लॉन्च हो चुकी है, जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए। वार्षिकी ई बुक जो है 2022 की जनवरी से दिसंबर 2022 तक की वो भी लॉन्च हो चुकी है। 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन हमने रखे हैं, 60 से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट और इसमें ही 60 से ज़्यादा टॉपिक भी हमने कवर किए हैं। मतलब फ्रेंड्स सबसे बेस्ट ई बुक है करंट अफेयर्स की, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या हमारी वेबसाइट पर विजिट करके आप बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को मजबूत बना सकते हो। आपके रवि सर ने बेस्ट कंटेंट अपनी ई बुक में रखा है। फीडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन डी, कजाकिस्तान में फीडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया जाएगा। FIDE stands for International Chess Federation. विश्व में जितने भी शतरंज के खेल होते हैं फीडे उसे रेगुलेट करता है। 20 जुलाई 1924 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष हैं आर्करी डोवोरकोविच, उपाध्यक्ष हैं विश्वनाथ आनंद। अगला क्वेश्चन, आईसीसी पुरुष test cricketer of the year 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, बेन स्टोक्स, जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं 2022 में जितने भी आईसीसी पुरस्कार विजेता मिले हैं उनकी सूची मैंने आपके सामने तैयार करी हुई है, तो वो आपको बता देता हूँ। सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी या बोल सकते हो पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर का खिताब मिला है बाबर आजम, पाकिस्तान के हैं। वहीं अगर हम बात करें राचेल हीहो फ्लिंट ट्रॉफी, जिसे कि आप बोल सकते हो महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर खिताब जीता है नेट साइवर ने, इंग्लैंड की हैं। अगर हम बात करें पुरुष test cricketer of the year खिताब जीता है बेन स्टोक्स, इंग्लैंड के हैं। और स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड जीता है आसिफ शेख, नेपाल के हैं। ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। कमेंट बॉक्स में मुझे अपना फीडबैक भी देना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी, बीजिंग, चीन में। फ्रेंड्स चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक 2022 खेल का आयोजन हुआ है। चौबीसवां संस्करण खेला गया है। पदक तालिका में पहला स्थान नॉर्वे का है और जिसमें जिसने सैंतीस पदक जीते हैं 16 गोल्ड के साथ। और इसी के साथ फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, चौबीसवां मैंने आपको बताया बीजिंग चीन में हुआ है और पहला स्थान नॉर्वे ने हासिल किया है। तो इसका अगला जो होगा पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक होगा दो में वो होगा इटली के मिलान और कॉर्टिना शहर में। अगला क्वेश्चन, इसको आप डबल स्टार मार्क करिए। भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी पीटी उषा। भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। आईओए इंग्लिश में होता है full form Indian Olympic Association. 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2026 कहाँ आयोजित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा। संस्करण तेईसवां खेला जाएगा। Next question, pro kabaddi league 2022 के सीजन 9 का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर होगा option D Jaipur Pink Panthers ने प्रो कबड्डी लीग 2022 के सीजन 9 का खिताब जीत लिया है। उपविजेता टीम रही है पुनेरी पलटन। अगला क्वेश्चन, पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो दिसंबर 2022 में किस फुटबॉल क्लब में शामिल हो गए हैं? इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर है ऑप्शन डी अल नसर, जो कि सऊदी अरब की सऊदी अरब का फुटबॉल क्लब है फ्रेंड, इसमें शामिल हो गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। पहले ही पुर्तगाल फुटबॉल की तरफ से खेलते थे। अगला question, cricket tournament Irani cup 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी शेष भारत ने ईरानी कप 2023 का खिताब जीत लिया है। शेष भारत ने मध्य प्रदेश को हराकर ईरानी कप 2023 का खिताब जीता है। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा, सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड हैं। ठीक है फ्रेंड्स, एक एक क्वेश्चन आप एग्जाम से पहले रट लेना, कम से कम दो बार वीडियो को ज़रूर देखना ताकि आपको एक एक क्वेश्चन टिप्स पे याद हो जाएं। और फ्रेंड्स साथ साथ में जो भी क्वेश्चन मैं आपको पढ़ाता हूँ ना, फोटो से समझा रहा हूँ, और कम से कम दो बार तो मैं रिपीट करता ही हूँ ताकि आपको हर क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाए और याद भी हो जाए। आप मुझे ये जरूर बताना फ्रेंड्स कॉमेंट बॉक्स में कि आपका स्कोर कितना रहा है। टोटल मिला के सिक्सटी सेवन क्वेश्चन करवाऊंगा, सिक्सटी सेवन में से आपका स्कोर कितना रहा है। राष्ट्रमंडल खेल 2026 कहाँ आयोजित किए जाएंगे? सही आंसर है ऑप्शन डी विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में राष्ट्रमंडल खेल 2026 आयोजित किए जाएंगे। तेईसवां संस्करण खेला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन बी इंग्लैंड ने जीता है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022। आयोजन स्थल था ऑस्ट्रेलिया, संस्करण आठवां खेला गया है। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है option B Lionel Messi, Argentina के हैं ये। और सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी 2022 का खिताब किसने जीता है? एलेक्सिया पुटेलस, बार्सिलोना स्पेन की हैं।
अगला क्वेश्चन, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र जो है ये शीर्ष स्थान पर रहा है पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में। महाराष्ट्र ने इस प्रतियोगिता में कुल 161 पदक जीते हैं, जिनमें छप्पन गोल्ड, 55 सिल्वर, 50 ब्रॉन्ज शामिल हैं। हरियाणा 41 स्वर्ण सहित एक सौ अट्ठाईस पदकों के साथ दूसरे स्थान पर रहा है। आयोजन स्थल भोपाल मध्य प्रदेश रहा है। संस्करण पांचवां, शुभंकर आशा और मोगली, और स्मार्ट मशाल क्या था? अमरकंटक। ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब तक जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उसमें से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? डबल स्टार मार्क करिए इसको। सही आंसर है ऑप्शन बी जर्मनी ने जीता है एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब। उपविजेता टीम रही है बेल्जियम और तीसरा स्थान हासिल किया है नीदरलैंड्स ने, जिसने कांस्य पदक जीता है। आयोजन स्थल क्या था? भुवनेश्वर, ओडिशा। इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क करिए, आपसे पूछा जाएगा बताओ एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 कहाँ पर हुआ है? तो हमारे प्यारा भारत जो है उसके भुवनेश्वर शहर में हुआ है। संस्करण पंद्रहवां खेला गया है, शुभंकर ओली है। अगला क्वेश्चन, शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन कहाँ होगा? सही आंसर है ऑप्शन डी गैंगवॉन, दक्षिण कोरिया में। संस्करण चौथा खेला जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने हैं? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी शुभमन गिल, और ये पांचवें भारतीय भी बने हैं। Tennis tournament Australian Open 2023 grand slam में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के हैं। और वहीं अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के अन्य विजेताओं के नाम, महिला एकल एरिना सबलेंका ने जीता है जो कि बेलारूस की हैं। पुरुष युगल खिताब जीता है रिंकी हिजिकाता और हैसन कुबलर ने जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। महिला युगल खिताब जीता है कैटरीना सिनियाकोवा और बारबोरा क्रेजिकोवा ने जो कि चेक गणराज्य के हैं। मिश्रित युगल खिताब जीता है लुइसा स्टेफनी और राफेल माटोस ने ब्राजील के हैं। संस्करण एक सौ ग्यारहवां खेला गया है। अगला क्वेश्चन, महिला आईसीसी अंडर 19 महिला पहला आईसीसी अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? डबल स्टार मार्क करिए, आंसर होगा ऑप्शन सी हमारा प्यारा भारत ने। और भारत ने इंग्लैंड को फाइनल मैच में सात विकेट से हराकर यह खिताब जीता है। आयोजन स्थल दक्षिण अफ्रीका और संस्करण पहला है। Next question, tennis tournament Indian Wells Master 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है option A Carlos Alcaraz Spain के हैं। वहीं अगर हम बात करें महिला एकल खिताब जीता है एलेना रैबाकिना कजाकिस्तान की हैं। पुरुष युगल खिताब जीता है रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडे ने। महिला युगल खिताब जीता है बारबोरा क्रेजिकोवा और कतेरीना सिनियाकोवा ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुषों की फीफा विश्व कप मैच में अंपायरिंग करने वाले विश्व की पहली महिला कौन बनी है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी स्टेफनी फ्रापर्ट, जो कि फ्रांस की हैं। अगला क्वेश्चन, 150 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बन गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए हरमनप्रीत कौर, जो कि भारत की हैं। क्रिकेट टूर्नामेंट रणजी ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी सौराष्ट्र की टीम ने जीता है। सौराष्ट्र ने पश्चिम बंगाल को 9 विकेट से हराकर रणजी ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी श्रीलंका देश की टीम ने जीता है क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझते हैं। आयोजन स्थल संयुक्त अरब अमीरात है, संस्करण है पंद्रहवां। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कंपनी ने नौ सौ इक्यावन करोड़ में पाँच साल के लिए महिला आईपीएल के प्रसारण के अधिकार को खरीदा है? सही आंसर है ऑप्शन डी वाईकॉम 18 ने। भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर कौन सी कंपनी बनेगी? सही आंसर है ऑप्शन डी एडिडास। अगला क्वेश्चन, फार्मूला वन रेस जिसका नाम है बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए मैक्स वेरस्टेपन ने जीता है। रेडबुल के रेसर हैं और नीदरलैंड देश के हैं। मैक्स वेरस्टेपन ने वर्ष 2023 में आयोजित पहली फार्मूला वन कार रेस को जीत लिया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कर्नाटक ने जीत लिया है संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब। कर्नाटक ने मेघालय को हराकर चौवन साल के अंतराल के बाद यह ट्रॉफी जीती है। आयोजन स्थल है सऊदी अरब, संस्करण है छिहत्तरवां। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर है ऑप्शन सी भारत। संस्करण तेरहवां होगा और इसका अगला वाला जो है चौदहवां आईसीसी पुरुष ओडीआई विश्व कप 2027 वो होगा दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया में। और पंद्रहवां आईसीसी पुरुष ओडीआई क्रिकेट विश्व कप 2031 होगा भारत और बांग्लादेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने कुल 178 पदक जीते हैं, 67 गोल्ड, 57 सिल्वर, 54 ब्रॉन्ज। भारत का स्थान रहा है चौथा, कुल पदक जीते हैं भारत ने इकसठ। आयोजन स्थल था बर्मिंघम, इंग्लैंड और संस्करण कौन सा था? बाईसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, महिला प्रीमियर लीग के लिए चल रही खिलाड़ियों की नीलामी में सबसे महंगी बिकने वाली खिलाड़ी महिला खिलाड़ी कौन बनी है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए स्मृति मंधाना।
स्मृति मंधाना महिला प्रीमियर लीग 2023 की नीलामी में उच्चतम बोली जीतकर 3.4 करोड़ रुपए में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु में शामिल हुई हैं। एशियाई शतरंज महासंघ ने किस खिलाड़ी को वर्ष 2023 का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है? सही आंसर है ऑप्शन सी डोनारुम्मा गुकेश, जो कि भारत के हैं। एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस किन दो स्थानों के बीच आयोजित हुई है? सही आंसर है ऑप्शन ए श्रीनगर से कन्याकुमारी के बीच। छत्तीस सौ इक्यावन किलोमीटर की दूरी थी फ्रेंड्स ये। छत्तीस सौ इक्यावन किलोमीटर की इस तरह के पहले आयोजन में एक महिला सहित उनतीस साइकिल चालकों ने भाग लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में आयोजित पहली फार्मूला ई रेस जिसका नाम है हैदराबाद ई प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए जिन एरिक वर्गे ने जीता है हैदराबाद ई प्रिक्स 2023 का खिताब। रिकॉर्ड पांचवी बार फीफा क्लब विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का option A Real Madrid football club ने जीता है फीफा क्लब विश्व कप 2023 का खिताब। आयोजन स्थल है मोरक्को, संस्करण उन्नीसवां खेला गया है। भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सायंतन दास, जो कि पश्चिम बंगाल के हैं, और इनसे और जो इनसे पहले अस्सीवें थे वो थे विघ्नेश एन आर तमिलनाडु के। BBC Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी मीराबाई चानू ने भारोत्तोलन की खिलाड़ी हैं। मीराबाई चानू लगातार दो बार यह पुरस्कार जीतने वाली पहली एथलीट बन गई हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी भारत ने जीता है जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब। उपविजेता ईरान रही है। आयोजन स्थल है Urmia, Iran. BBC sports personality of the year 2022 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए बेथ मीड ने, यूनाइटेड किंगडम की हैं ये और एक फुटबॉल खेल से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन, फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार वर्ष 2022 में सर्वाधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? सही आंसर है option A Naomi Osaka, Japan की हैं। इस सूची में जापान की नाओमी ओसाका 51.1 मिलियन डॉलर के साथ सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला खिलाड़ी बनी है। वहीं भारतीय महिला खिलाड़ी पीवी सिंधु इस सूची में बारहवें स्थान पर रही हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। और आप सभी की डिमांड आ रही थी रवि सर आप लाइव आइए, तो मैंने अपना ब्लॉगिंग चैनल लॉन्च किया है जहां पे आप रवि सर और अदिति मैम को लाइव देख सकते हो। नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स, ठीक है, इसे भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। आईपीएल नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है option C, Sam Curran, England के हैं ये। आईपीएल नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी बने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, 18.5 करोड़ रुपए में ये बिके हैं, ये आपको याद रखना है। और किंग्स और इनको दो करोड़ रुपए की, दो करोड़ रुपए की बेस प्राइस वाले सैम करन को पंजाब किंग्स ने 18.50 करोड़ रुपए में खरीदा है। किसने खरीदा है? पंजाब किंग्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के सबसे बड़े hockey stadium Birsa Munda stadium का उद्घाटन कहाँ हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए राउरकेला, ओडिशा में। वर्ष 2023 में रणजी ट्रॉफी के इतिहास में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर कौन बनी है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों, नारायणन जननी, वृंदा राठी, गायत्री वेणुगोपालन। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 450 विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए रविचंद्रन अश्विन, भारत के हैं ये। रविचंद्रन अश्विन ने 89वें टेस्ट मैच में ये उपलब्धि हासिल की है। सबसे तेज 405 विकेट लेने वाले जो गेंदबाज है पहले वो हैं मुथैया मुरलीधरन, श्रीलंका के हैं ये। ठीक है, और दूसरे कौन बन गए हैं 450 विकेट लेने वाले? भारत के रविचंद्रन अश्विन। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी युजवेंद्र चहल। युजवेंद्र चहल ने 75 मैचों में इक्यानवे विकेट ली हैं, जबकि भुवनेश्वर कुमार सतासी टी ट्वेंटी मैचों में नब्बे विकेट दूसरे लेकर दूसरे स्थान पर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किस देश ने उत्कृष्ट महिला क्रिकेटर को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल शुरू करने की घोषणा की है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का option A New Zealand. Next question है हमारा, बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए एन सियांग ने, जो कि दक्षिण कोरिया की हैं। पुरुष एकल का खिताब जीता है कुनलवुत वित्तीय ने, थाईलैंड के हैं। पुरुष युगल का खिताब जीता है लियांग विकेंग और वांगचांग, चीन के हैं। महिला युगल का खिताब जीता है नामी मात्सुयामा और चिहारू शिदा, जापान की हैं ये। मिश्रित युगल का खिताब जीता है जापान के यूता वतनबे और आरिशा हिगाशिनो, जो कि जापान के हैं। अगला क्वेश्चन, दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship 2023 में भारत ने पहली बार कौन सा पदक जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी कांस्य पदक जीता है। अगला क्वेश्चन, एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज टेनिस खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी रोहन बोपन्ना। रोहन बोपन्ना 43 वर्षीय भारतीय टेनिस खिलाड़ी हैं। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए क्रैग फुल्टन।
और हॉकी इंडिया की स्थापना 2009 में हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है, अध्यक्ष हैं Dilip Tirkey. Golf tournament Kenya ladies open 2023 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, अदिति अशोक भारत की हैं। सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किस किस राज्य ने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश ने। उपविजेता रही है महाराष्ट्र, आयोजन स्थल भोपाल, मध्य प्रदेश, संस्करण तेरहवां और टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है प्रतिभा आर्य, जो कि मध्य प्रदेश की हैं। भारत की राष्ट्रीय रिकॉर्ड धारक ट्रिपल जंपर ऐश्वर्या बाबू पर नाडा ने प्रतिबंधित एनाबॉलिक स्टेरॉइड के सेवन को लेकर कितने साल का बैन लगा दिया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चार साल का। NADA stands for national anti doping agency. अगला क्वेश्चन, किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को नेपाल राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मोंटी देसाई। किस देश की क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान इयोन मॉर्गन ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन सी, इंग्लैंड। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। और इसी के साथ जो हमारी फ्रेंड जीके की 51,000 वाली जीके बुक है, रवि जीके बुक, ये भी आप बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बना सकते हो। 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाते हैं। आपकी रवि सर ने बेस्ट कॉन्टेंट अपनी ई बुक पर रखा है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य है केंद्र शासित प्रदेश पहले स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश। जम्मू कश्मीर ने 26 स्वर्ण जीते हैं, 25 रजत जीते हैं, 25 कांस्य पदक के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया है। आयोजन स्थल था इसका गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर। संस्करण तीसरा। 26वें अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ ने कुल एक सौ उनतीस पदक जीते हैं, जिनमें 67 गोल्ड, 37 सिल्वर, 25 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। आयोजन स्थल पंचकुला, हरियाणा है। चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी, असम में। पहला Shane Warne men's test player of the year 2023 का पुरस्कार किस खिलाड़ी ने जीता है? सही आंसर होगा option A, Usman Khawaja, Australia के हैं। ICC men's T twenty international cricketer of the year 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, सूर्य कुमार यादव, जो कि भारत के हैं। सूर्य कुमार यादव ने वर्ष 2022 में खेले गए 31 टी ट्वेंटी मैचों में ग्यारह रन बनाए हैं। अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम देख लेते हैं। ICC emerging women cricketer of the year 2022 का खिताब जीता है रेणुका सिंह ने। ICC T twenty women cricketer of the year 2022 का खिताब जीता है ताहलिया मैकग्रॉथ, जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं।
भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट इतिहास में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी रोहित शर्मा। अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले जो बल्लेबाज हैं वो हैं शाहिद अफरीदी, तीन सौ इक्यावन छक्के इन्होंने लगाए हैं और भारत की तरफ से सबसे ज़्यादा लगाए हैं रोहित शर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी भुवनेश्वर ओडिशा में। पंद्रहवां संस्करण खेला गया है, ओली इसका शुभंकर है। पुरुष under 18 Khelo India youth games 2022 का पदक तालिका पद का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश ने जीता है पुरुष under 18 Khelo India youth games 2022। आयोजन स्थल भुवनेश्वर ओडिशा है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 67 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए स्पोर्ट्स करंट अफेयर से रिलेटेड। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है, आंसर आपने कॉमेंट बॉक्स में देना है। महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? लगातार तीसरी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है, अपना फीडबैक भी देना है, वीडियो कैसी लगी है। और साथ में ही फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, कोई भी टॉपिक जो आपको समझ नहीं आ रहा होगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। किसी भी टॉपिक पर अगर आपको मैराथन वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताइए। और इसी के साथ फ्रेंड्स लोक नृत्य का ना मैंने मैराथन वीडियो लॉन्च किया है अपने channel Ravi study I Q G K S S C पर, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लेना, Ravi study I Q G K S S C. और इसी तरह फ्रेंड्स मैराथन वीडियो देखने के लिए आप Ravi study I Q G K S S C YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ठीक है, बेस्ट कंटेंट मैं अपनी हर वीडियो में लेकर आता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको ना ज़्यादातर क्वेश्चन मेरी वीडियो से देखने को मिले। अगर आपको सब कुछ पसंद आता है, आपके रवि सर का दिया गया कॉन्टेंट सब कुछ पसंद आ रहा है, तो बस आप मुझे thanks कर सकते हो मेरे ब्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करके, जिसका नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स। ठीक है, रवि अदिति ब्लॉग्स मेरा यूट्यूब चैनल है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें आप। ठीक है, और हमारी ई बुक्स आप बाय कर सकते हो हमारी website W W W dot Ravi books P D F dot com. और साथ में ही हर वीडियो का फ्री नोट्स पाने के लिए Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com पर ज़रूर विजिट करें। यहाँ पे मेरी आपको हर वीडियो का फ्री में नोट्स दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, टेलीग्राम, फेसबुक, Instagram पे आप मुझसे जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। और अपने सभी फैमिली में, अपने फ्रेंड सर्कल में बताइए कि जो Ravi study I Q G K channel है, यहाँ पे बिल्कुल फ्री में पढ़ाया जाता है, बेस्ट कॉन्टेंट दिया जाता है और वीडियो में ही सब कुछ याद करवा दिया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.